Hello students, welcome to my channel. Students, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि 20 दिन में तैयारी कैसे करें, क्यों? क्योंकि सभी के मन में प्रश्न है और सभी टेंशन में कि हम किस प्रकार से 20 दिन में अब तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, देखिए स्टूडेंट्स, कि 20 दिन में आप सोचें कि स्टार्टिंग से या किसी नए टॉपिक को आप पकड़कर तैयारी करें तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम वाला है और हो भी नहीं सकता है। लेकिन हम क्या अच्छा कर सकते हैं इन 20 दिनों में, इसके बारे में एक स्ट्रेटेजी है हमारे पास में, उसको हम शेयर कर रहे हैं। आपको पसंद आए तो उसको फॉलो कीजिए, नहीं आए तो कोई बात नहीं। देखिए हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारे द्वारा भी आपको बताया गया था और अन्य यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी बताया गया होगा कि एग्जाम हो सकता मार्च में हो, लेकिन आप अगर हमारा दिसंबर टाइम के हमारे वीडियोस देखेंगे, जब ये एग्जाम आया था उस टाइम मैंने सभी स्टूडेंट्स को बताया था कि हो सकता फरवरी तक एग्जाम हो जाए, वो भी लास्ट में। लेकिन कोविड नाइन्टीन के जो नए वायरस यहाँ पर अपडेट हुए हैं उनके कारण हो सकता था लॉकडाउन की स्थिति बन रही थी, उस कारण मार्च भी बोला गया था। लेकिन इसमें किसी की भी गलती नहीं है। क्यों? क्योंकि एग्जाम डेट एक गोपनीय बात होती है, हाई कोर्ट द्वारा होती है, हर कोई तो इसको जानता नहीं है। तो ये एक आकस्मिक है, भाई आ गया है तो अब एग्जाम तो देना है। लेकिन हम 20 दिन में क्या अपना अच्छा दे सकते हैं और अपने इस एग्जाम में बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, इसके लिए हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। स्टूडेंट्स देखिए, कुछ इस प्रकार से इस स्लाइड के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। जैसे कि हमारा सिलेबस में है जीके प्लस एमपीजीके प्लस जीएस। इसमें हमारा अगर आप इससे पहले वाला पैटर्न देखेंगे तो आपको इतिहास भी देखने को मिलेगा, आपको संविधान भी देखने को मिलेगा, अर्थशास्त्र भी देखने को मिलेगा, भूगोल और विविध में से भी क्वेश्चन और साइंस में से भी क्वेश्चन। क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स का क्वेश्चन है कि सर इस बार साइंस का अलग से पोर्शन नहीं दिया है, रीजनिंग का पोर्शन दे दिया है, तो क्या साइंस आएगी? बिल्कुल स्टूडेंट्स, क्योंकि जीके जो होता है उसमें तो साइंस इंक्लूड ही है। जनरल नॉलेज आप में आपको हर एक सब्जेक्ट की होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहला तो कि साइंस यहाँ पर आने वाली है और कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इससे पहले वाले पैटर्न में भी आपको मिले थे देखने। इसके बाद में करंट अफेयर से आपको कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो हमें डेली का करंट अफेयर आप कब से कब तक का पढ़ें, तो भाई आप जनवरी 2022 का प्लस आप 2021 का कम से कम 6 महीने तक का आपका अगर कवर है बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कम से कम जनवरी और दिसंबर का तो आपका करंट अफेयर कवर होना चाहिए। साथ में इस फरवरी में भी जो विशेष दिन आ रहे हैं, मतलब किस दिन कौन सा दिवस होता है या क्या होता है, इनको कम से कम आपका कवर होना चाहिए। इसके बाद में विविध में आपके पास में समाधि स्थल आपको सभी के सभी आपके कंप्लीट होना चाहिए। आपको समाधि स्थल ऐसा नहीं हो कि आपको पता ना हो। अभ्यारण्य चाहे आपके विविध में आपका विश्व देश के हो या आपके एमपी के हो, आपको पता होना चाहिए। एमपीजी के में आपके सब्जेक्ट जो हैं, आपके जो टॉपिक हैं, उन टॉपिक में अगर हम डिस्कस करते हैं कि भाई उन टॉपिक में आपके कौन-कौन से टॉपिक कवर अधिकांश होना चाहिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला तो कि आपको भौगोलिक स्थिति आपको स्पष्ट होना चाहिए मध्य प्रदेश की, उनके क्वेश्चन आप पे कंप्लीट होना चाहिए। मध्य प्रदेश का गठन किस प्रकार से हुआ, पुनर्गठन किस प्रकार से, कितने संभाग हैं, इसके बारे में होना चाहिए आपको जानकारी। इसके बाद में मध्य प्रदेश के वन संसाधन मतलब अभ्यारण्य, उद्यान और कौन कौन सी यहाँ पर पेड़ बहुत ज्यादा हैं, ये वाला एक टॉपिक है, ये आपका क्लियर होना चाहिए। नदियां आपकी क्लियर होना चाहिए। यहाँ के बाद में अगर हम बात करें इसके बाद में कि परियोजनाएं, नदी घाटी परियोजनाएं जो होती हैं वो भी आपकी क्लियर होना चाहिए। इसके बाद में आप अगर शिक्षा, परिवहन और उद्योग तीनों के क्वेश्चन आपके क्लियर होना चाहिए। इसके बाद में आपका अगर आप कहते हैं कि मध्य प्रदेश पुलिस, जेल, इनसे संबंधित क्वेश्चन, फिर पर्यटन, पुरातत्व से संबंधित क्वेश्चन, जनजाति, जनजाति और आपके पुरस्कार, साहित्य, साहित्यकारों के नाम और प्रथम लोक साहित्य बोलियां, ये भी होना चाहिए कंप्लीट आपका। मेले समारोह, ये आपके कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद लोक नृत्य, लोकनाट्य, बहुत छोटे छोटे टॉपिक हैं, अगर आप कवर करेंगे तो हो जाएगा। इसके बाद मैंने आपको बताया भी था कि पुणेकर की जो एमसीक्यू बुक है, अगर आप उसको लेते हैं तो आपका एमपी कवर हो जाएगा। एमपी इसलिए स्पेशल बताया क्योंकि यहाँ पर 6 से 7 क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, ऐसी संभावना है। देखिए जो भी आज यहाँ पर डिस्कस होगा इस वीडियो में सारा का सारा संभावना पर है, बिल्कुल यहाँ पर ये नहीं कह रहे हैं कि बिल्कुल आएगा ही, सिर्फ एक संभावना है Old Question Paper के आधार पर नए पर डिस्कशन करने की। इसके बाद यहाँ पर हिस्ट्री आपको एमपी की भी आपको पता होना चाहिए। देखिए सबसे अच्छा है कि अगर आप हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें हैं तो आपको वहां पर तो सारा का सारा पैटर्न Old Question Paper के आधार पर ही दिया जा रहा है, तो आप वहां से भी कवर कर सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स देखिए ये एमपीजी के की हमने बात करी। इतिहास की बात करें तो हमारा जो भारत का इतिहास है, अगर आपने नॉर्मली पढ़ा है तो आपका वो कवर हो जाएगा। संविधान आपने पढ़ा ही होगा, वो भी आपका नॉर्मल आएगा। अर्थशास्त्र भी आपका नॉर्मल रहेगा। भूगोल और विविध तो आप वैसे भी पढ़ते रहते हैं, तो ये आपके कवर होंगे ही। इतने जल्दी पेपर आने से आप पर इनसे तो प्रेशर नहीं आना चाहिए। साथ में अगर आपके पास स्पीडी है तो उसके क्वेश्चंस को भी आप कवर कीजिए। अगर आपके पास सामान्य ज्ञान स्पीडी है आप उसको कवर कीजिए, उसमें बहुत अच्छे से क्वेश्चंस दिए गए हैं। अगर आपके अगर प्रैक्टिस है आपकी और आपने पढ़ा है तो आपका वहां से कवर हो जाएगा। तो इस प्रकार से थर्टी क्वेश्चन जो एमपी जी के जीएस जीएस के रहेंगे वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसी के साथ में अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि जब आप अपने मेन पेपर से पहले कुछ और पेपर दे लेते हैं तो उससे आपको ये फायदा होगा कि आपके कितने नंबर हैं इसका एनालिसिस कर पाएंगे और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जैसा कि अभी आपको ये वीडियो मिलेगी और जस्ट इसके बाद हमारा एक टेस्ट और नौ नंबर टेस्ट आपको अपलोड होने वाला है, उसको दीजिए तो उससे आपको पता चलेगा कि भाई आपकी क्या पोजीशन है अभी फिलहाल में। अगर आपको नहीं है पता कि टेस्ट सीरीज कैसे ज्वाइन करना है तो कॉल कर सकते हैं दिए गए नंबर पर। हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, तो यहाँ पर बात करते हैं हिंदी की। हिंदी में संधि, अब जैसे फर्स्ट है वर्णमाला हमें देखने को मिलती है हिंदी में, तो आपको वो भी कवर करना चाहिए। इसके बाद संधि आपके कवर ही होंगे, समास, शब्द भेद, संज्ञा से अव्यय तक, पर्यायवाची विलोम शब्द, पर्यायवाची आपके अलग होते हैं, विलोम अलग होते हैं, तो आपको इन, इनको भी प्रिपेयर करना था। अगर आपने किया है तो बहुत अच्छा है, एक बार रिवीजन आप कर लीजिए। अनेक शब्दों का एक शब्द, इसको भी आप कवर कीजिए। वाक्य भेद, मुहावरे, लोकोक्ति, छंद, रस, अलंकार, वाक्य शुद्धि। अब यहाँ पर छंद, अलंकार और रस की बात की जाए तो देखिए रस और छंद तो लिमिटेड पूछे जाते हैं, लेकिन अलंकार का बहुत हमसे पूछा जाता है, तो इसके लिए आप हमारा इसको ज्वाइन करेंगे तो आपको ये भी आपको देखने को मिल जाते हैं टेस्ट सीरीज में। लेकिन फिर भी आप अगर इंटरनेट की हेल्प से भी अगर अलंकार के एग्जाम्पल निकालेंगे तो आप निकाल सकते हैं। अब आप कहेंगे कि सर आपने सभी कुछ तो ले लिया है यहाँ पर हिंदी में, अभी आप बुक उठा के देखिए बहुत से टॉपिक हैं जो अभी मैंने यहाँ पर स्किप किए हुए हैं। आप अगर इतने टॉपिक को भी कवर करते हैं तो आपके दस में से दस नंबर आ जाएंगे, इन्हीं में से आपको दस क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छी करनी होगी, तभी आपके दस में दस नंबर कंफर्म होंगे। नेक्स्ट है मैथ की बात करें। देखिए स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स का था कि सर जो पहले का पैटर्न है और अब के पैटर्न में हो सकता है अंतर आ जाए, क्यों? क्योंकि बारहवीं पास से इससे पहले वाला पेपर था और ये है ग्रेजुएशन से। तो देखिए जो अगर मेन चेंज आ सकता है तो वो कहाँ आएगा, मैथ में। कैसा? अभी जो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये सारे अंक गणित के यहाँ पर कोई टॉपिक दिए हुए हैं, यहाँ पर एडवांस मैथ को नहीं लिया गया है। मैं यहाँ पर ओल्ड को पैटर्न के आधार पर ही आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ कि आपको अंक गणित अगर आप अपने अच्छे करते हैं तो आपका ये पेपर निकल जाएगा। लेकिन अब कहा नहीं जा सकता, हो सकता यहाँ पर आपसे एडवांस मैथ के क्वेश्चन भी आ जाए, तो उसके लिए अगर आपकी अच्छी प्रैक्टिस है तो प्रिपेयर रहिए, नहीं है आपकी, अगर आप पे एडवांस मैथ नहीं बनती है तो एक विश्वास के साथ, एक संभावना के साथ आप अगर अंक गणित आपकी अच्छी है तो इसकी और फिर से आप एक एक टॉपिक की डेली डेली में कम से कम दो दो टॉपिक ऐसा कीजिए, दस दस बीस बीस क्वेश्चन कम से कम फिर से रिपीट कर लीजिए आपने जो पहले तैयारी करी थी, क्योंकि इन 20 दिन में भी आप अगर रिवीजन टाइप का कर लेंगे, कम से कम आप सरसरे तौर पर एक एक दस दस क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे सभी टॉपिक के, तो आप जो चीजें भूल चुके होंगे वो भी आपकी फिर से रिकवर हो जाएंगी। तो यहाँ पर संख्या पद्धति से आपको क्वेश्चन एक ना एक देखने को मिल जाएगा। प्रतिशत लाभ हानि से इससे पहले वाले पेपर में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, हो सकता है इस बार भी पूछे जाएं। ब्याज का आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, समय व कार्य का एक क्वेश्चन, औसत का आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, यहाँ पर उम्र संबंधी एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हम बात करें अगर मिश्रण, समय दूरी, रेलगाड़ी और नावधारा, इनमें थोड़ा सा डाउट है कि हो सकता है इनमें से कम क्वेश्चन करे जाएं, लेकिन अगर हम बात करें संख्या पद्धति, प्रतिशत, लाभ हानि, ब्याज, समय कार्य, औसत और उम्र, इनसे ज्यादा क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद क्षेत्र मिति से भी हो सकता है आपसे क्वेश्चन किया जाए, और अगर एडवांस मैथ आती है तो आपको उसके लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा, अगर आप नहीं है तो। इसके बाद अगर हम बात करें रीजनिंग की, तो देखिए स्टूडेंट रीजनिंग में टॉपिक तो बहुत है, लेकिन अगर आप उसमें से कोडिंग डिकोडिंग को कंप्लीट करते हैं, दिशा और दूरी को आप कंप्लीट करते हैं, देखिए बहुत छोटे नॉर्मल टॉपिक हैं, अगर इनकी आप तैयारी अगर आपने करी है और क्वेश्चन कुछ ही सॉल्यूशन कर लिए तो आपकी दिशा दूरी, कोडिंग डिकोडिंग ये हो जाएगी। रक्त संबंधी क्वेश्चन आपके क्लियर हो सकते हैं। समय और घड़ी, समय का एक आपका जो टॉपिक रहेगा उसको आप कंफर्म कीजिए। बहुत ज्यादा इसमें बहुत कुछ नहीं है, अगर आप इसकी नॉर्मल वीडियो देखेंगे तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। कैलेंडर ये आपका हो सकता है। क्रमचय, संचय, प्रायिकता, ये थोड़ा टफ को यहाँ पर टॉपिक है, इसकी थोड़ी ज्यादा प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। न्याय निगमन मतलब कुछ घड़ी ये है, कुछ ये है, तो अब ये इसका क्या होगा, इसका क्या है, ये क्वेश्चन जो आते हैं वो न्याय निगमन में आते हैं। अगर आप थोड़ी सी भी प्रैक्टिस करेंगे तो आपका कवर हो जाएगा। पदानुक्रम मतलब व्यवस्थीकरण ये आप कर सकते हैं। तो इतना आपका रीजनिंग में से रहेगा। अगर आपने इतने टॉपिक क्लियर कर लिए तो आपकी रीजनिंग भी आपसे बाहर नहीं होगी, और अगर आप टॉपिक ना भी पढ़ेंगे तो भी आपका क्लियर हो जाएगा 10 नंबर का यहाँ से पोर्शन। स्टूडेंट्स, अब हम बात करें अगर इंग्लिश की या अंग्रेजी की, तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आप कितनी ही प्रैक्टिस कर लें, अगर आपकी वोकेबलरी, आइडम्स, फ्रेजेस वगैरह ये आपके एंटोनिम सिनोनिम कवर नहीं है तो आपको बहुत प्रॉब्लम आएगी। अगर आपकी कवर है तो बहुत अच्छा है, थोड़ा और मेहनत कीजिए और उसको बहुत अच्छा कीजिए। टेंस हुए आपके, कंजक्शन हुए, प्रीपोजिशन हुए, ये सब आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। कुछ वीडियोस हमारे द्वारा भी वॉल्यूम 2 का जो हमारा कोर्स लॉन्च किया गया है उसमें आकाश सर के द्वारा आपको कवर करवाए जा रहे हैं, तो आप चाहें तो 20 दिन में आपको बहुत कुछ कवर हो जाएगा, तो आप वहां पर भी वीडियो देख सकते हैं। उसके लिए आप हमारा कोर्स परचेस कर सकते हैं। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप प्ले स्टोर पर भी Success With you को सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। इसके बाद में हम बात करें अगर कंप्यूटर की, तो देखिए कंप्यूटर के लिए मैं यहाँ पर कहूँगा आपको कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं है। हमारे ऐप पर आपको टारगेट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नाम से एक कोर्स है, जहाँ पर महामैराथन की हमारी वीडियोस आई हुई हैं और वहाँ पर हमने आपको इंग्लिश में ही पढ़ाई करवाई है, मतलब इंग्लिश में ही मैंने सब कुछ एक्सप्लेन आपको हिंदी में किया एक्सप्लेन। क्वेश्चन थे इंग्लिश में, लगभग 500 क्वेश्चन की तो पीडीएफ आपको अलग मिली है। उसके साथ में एंक्रो नेम हुए, आपके फाइल एक्सटेंशन नेम हुए, मेमोरी की हुई, आपके लाइनक्स से रिलेटेड क्वेश्चन हुए क्योंकि वो भी मिलते हैं। इसके बाद में आपको M S Word, M S Excel, PowerPoint और ऑल कॉमन शॉर्टकट कीज की सीधी की सीधी पीडीएफ दी है। अब मैं इसके लिए आपको यहाँ पर लेके चलता हूं अपने कोर्स पर। स्टूडेंट्स देखिए, जैसे ही आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो आपको यहाँ पर स्टोर जो नीचे की ओर ऑप्शन दिखेगा उसमें आपको ये हमारे कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। इसमें अगर आप हमारे कोर्स नंबर फर्स्ट पर क्लिक करेंगे जो कि वन नाइन्टी नाइन रुपीज का है, तो देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले तो आपको यहाँ पर छह टेस्ट देने को मिल जाएंगे। एक तो मेन ये है। इसके बाद में अगर आप आते हैं यहाँ पर तो आपको देखिए वीडियो मिल जाती है कंप्यूटर की, अभी तक जो हमने पढ़ाया हुआ है ये सारी की सारी मिल जाएंगी। इनसे आपके बीस बीस क्वेश्चन प्रत्येक वीडियो में कवर होते हैं, तो इससे आपको फायदा है। इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंप्यूटर क्लासेस की जितनी भी थी सारा का सारा आपको यहाँ पर कंटेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये पीडीएफ रहेगी, मैं जब ये ओपन होती है जैसे ही मैं आपको दिखाता हूँ। इसके बाद में एंक्रोनेम की भी एक पीडीएफ है, वो भी आपको कवर यहाँ पर होगी, वो भी आपको पीडीएफ मिलेगी। इसके बाद में इंपॉर्टेंट कंप्यूटर पीडीएफ के नाम से लगभग आपको सेवन पीडीएफ यहाँ पर मिलने वाली हैं। यहाँ पर आप अगर देखेंगे कि ऑल शॉर्टकट की की मैं यहाँ पर ओपन करके आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से हमारा यहाँ पर है, तो देखिए यहाँ पर आपको सारे के सारे इंग्लिश में क्वेश्चन मिल रहे हैं। अभी तक आपको हिंदी में मिले होंगे, लेकिन देखिए कोर्ट के एग्जाम में आपके इंग्लिश में ही क्वेश्चन करे जाएंगे, तो सबसे अच्छा फायदा क्या है, आपको यहाँ पर इंग्लिश में क्वेश्चन मिल जाएंगे। एक नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके पास रहेंगे तो 20 नंबर आपके कंफर्म हो सकते हैं। इसके बाद एंक्रोनेम, जितने भी एंक्रोनेम हो सकते हैं वो आपको यहाँ पर कंप्लीट, आपको यहाँ से पर ए से जेड तक आपको कंप्लीट ये मिलते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑल शॉर्टकट की की बात करी जाए तो इतनी शॉर्टकट कीज आपकी कि कवर सब कुछ हो जाएगा यहाँ से। तो इसके लिए आप अगर कंप्यूटर की बात करें तो आपको कहीं परेशान नहीं होना है। इसके लिए आप क्या कीजिए, यहां पर आपको करना कुछ नहीं है, यहां पर सिर्फ आपको टारगेट, देखिए यहां पर Success With you का जो टारगेट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एग्जाम का है ना, ये वाला आप अगर कोर्स परचेस करते हैं तो कंप्यूटर आपका कवर हो जाता है। अगर हम बात करें कि लेटेस्ट में जो टेस्ट सीरीज में अगर आप चाहते हैं कि कोर्स प्लस टेस्ट सीरीज मिले तो इसके लिए वॉल्यूम टू को परचेस करें। यहाँ पर आपको इंग्लिश की क्लासेज मिलेंगी। अगर आप देखेंगे अभी तो, तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि English classes, English vocabulary classes, math classes आपको मिल जाएंगी। साथ में आपको टेस्ट जो लेटेस्ट आएंगे वो सारे के सारे टेस्ट मिलेंगे। ये सब आपको मिल जाएगा कहाँ पे, वॉल्यूम टू में।
अगर हम बात करें कि आपको अगर ऐसे स्टूडेंट है कि आपको इससे मतलब नहीं है कि आपको यहाँ पर कोर्स हमारा चाहिए, आप किसी ना किसी कोचिंग में जाके आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सिर्फ करिए इतना कि आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने से होगा क्या, देखिए आपने कितनी तैयारी करी, आप अगर इस टेस्ट को देंगे तो आपको सब कुछ पता चलेगा। साथ में एक बात और स्टूडेंट्स कि जैसे अगर आपको वास्तविकता में अगर आप 6-7 टेस्ट आप लगा लेते हैं तो जब आप टेस्ट देने जाएंगे तो आपके लिए यूजर फ्रेंडली हो जाएगा आपका सिस्टम। अगर आप पहली बार जाएंगे टेस्ट देने तो आपको व्यवस्थित होने में परेशानी होगी, लेकिन अगर आप इस टेस्ट को देते हैं, क्योंकि मैं इसका अभी आपको प्रीव्यू भी यहाँ पर स्वैप करना चाहूंगा, यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको वैसी ही विंडो स्क्रीन देखने को मिलेगी जैसा कि एग्जाम के दिन आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको लगता है कि सर झूठ बोल रहे हैं, सर के पास में इस प्रकार की स्क्रीन नहीं यहाँ पे देखने को मिलेगी, तो अभी आप हाईकोर्ट की साइट पर जाकर अगर आप देखेंगे वहां पर जो मॉक टेस्ट डले हुए हैं उसका भी स्क्रीन आपको इसी प्रकार से देखने को मिलेगा। तो मतलब वही अनुभव आपको टेस्ट के पहले आपको मिल सकता है अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं। तो स्टूडेंट्स ये देखिए, अगर आप इन कोर्सों को आप ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होंगे। साथ में मैंने आपको बताया स्टूडेंट्स इन स्लाइड के माध्यम से कि किस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं। स्टूडेंट्स अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। प्रयास करेंगे कि उन कमेंट्स को मैं यहाँ पर एक वीडियो के माध्यम से और आपको दे सकूं। स्टूडेंट्स हमारी वीडियो कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक कीजिए। साथ में स्टूडेंट्स ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, कोई भी क्वेरी है तो आपको नंबर दिया हुआ है उस पर कॉल कीजिए। और हमारे Telegram channel Success with you को भी ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहां पर डेली आपको रात में 9 बजे आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज अवेलेबल, मतलब टेस्ट सीरीज क्या, वहां पर एमसीक्यू कुछ दिए जाते हैं और उसका आप सॉल्यूशन कर सकते हैं। वहां पर आपको डेली के डेली एमसीक्यू वहां पर आते हैं तो आप उसको पार्टिसिपेट कर सकते हैं और वहां पर बहुत अच्छा आप परफॉर्मेंस अपना देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आप वहां पर भी जुड़िए हमारे Telegram Group पर, साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको इस एग्जाम और आगे आने वाले एग्जाम्स की बहुत अच्छी प्रिपरेशन हमारे चैनल के माध्यम से करवाई जाएगी। स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।